Hello and welcome back guys, आपने ट्यून इन किया है Student Updates. Guys JK Bose की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है, जिसमें जहां पर Summer Zone के 10th class के स्टूडेंट्स का रिजल्ट आउट हो चुका है। गाइस कंप्लीट इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स का यहाँ पर रिजल्ट आउट हुआ है। आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच करें क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। और गाइस आज की इस वीडियो में हम एम रखते हैं थर्टी लाइक्स का और उम्मीद करते हैं कि आप बहुत जल्दी कंप्लीट कर देंगे। तो गाइस जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर हम पहुँच चुके हैं जेके बोस की ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो यहाँ पर आप सबसे पहले यहाँ पर ऊपर देख पा रहे हैं J and K state board of school education secondary school exam annual regular summer zone revaluation examination 2020, यानी कि जिन कैंडिडेट्स के रेगुलर में एग्जाम हुए थे मार्च में, Summer Zone के जो स्टूडेंट्स थे, जो रेगुलर कैंडिडेट्स थे, उनके एग्ज़ाम जहां पर जम्मू प्रोविंस में जो स्टूडेंट्स, जम्मू प्रोविंस के जो स्टूडेंट्स हैं, जिन कैंडिडेट्स के यहाँ पर Summer Zone के जो एग्ज़ाम हुए थे मार्च में और वो रेगुलर कैंडिडेट्स थे, उन उसके बाद यहाँ पर कुछ कैंडिडेट्स के यहाँ पर कुछ सब्जेक्ट जो है रिपेयर हो गए थे, उसके बाद उन्होंने यहाँ पर रिवैल्यूएशन फॉर्म फिल किया था, उन कैंडिडेट्स का यहाँ पर रिवैल्यूएशन का रिजल्ट आउट हो चुका है। गाइज re-evaluation result होता है मतलब कुछ स्टूडेंट्स के अगर मार्क्स कम हो तो वो उसको इम्प्रूव करवा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर रिवैल्यूएशन का जो रिजल्ट है वो आउट हो चुका है 10th class के स्टूडेंट्स का, जम्मू प्रोविंस के Summer Zone के स्टूडेंट्स का, रेगुलर स्टूडेंट्स का। तो गाइज यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स जो हैं यहाँ पर उनके चेंजिंग आई है, मतलब यहाँ पर जो रिपेयर थे वो पास भी हुए हैं और कुछ कैंडिडेट्स, बहुत कम कैंडिडेट्स हैं जिनमें यहाँ पर नो चेंज आया है, यानी कि उनमें कुछ भी चेंजिंग नहीं आई है। फिलहाल यहाँ पर बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स जो हैं वो पास हुए भी हैं, ठीक है। कुछ कैंडिडेट्स यहाँ पर नो चेंज भी है, मतलब उनके जो रिजल्ट है उनमें मार्क्स में इंप्रूवमेंट नहीं हुई है, यानी कि उनके मार्क्स जो हैं वो बड़े नहीं हैं, उनके मार्क्स जितने पहले थे उतने ही हैं। फिलहाल यहाँ पर आप खुद भी देख पा रहे हैं ये कुछ नाम भी हैं, रोल नंबर्स भी है। अगर आप इस नोटिफिकेशन को यहाँ पर रीड करना चाहो तो अपनी वीडियो क्वालिटी को हाई रखकर आप खुद भी रीड कर सकते हो। और ये जो नोटिफिकेशन है हम आपको टेलीग्राम पर भी प्रोवाइड कर देंगे अगर आप हमें कमेंट करके बोलेंगे। फिलहाल आप ये नोटिफिकेशन जेके बोस की ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन अगर वहाँ से आपको नहीं मिल रही है तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, हम आपको टेलीग्राम पर भी ये नोटिफिकेशन प्रोवाइड करवा देंगे। तो गाइज़ आप यहाँ पर खुद भी यहाँ पर देख पा रहे हैं ये इन कैंडिडेट्स के यहाँ पर नाम है, रोल नंबर्स हैं। तो गाइज़ उम्मीद करते हैं कि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी। अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हो। ये वीडियो अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। Thanks for watching.